Hello friends, Swara's Sweet Delights में आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है। आज की रेसिपी है Chocolate Modak और बहुत ही आसान रेसिपी है। Chocolate Dry fruit modak हमने बनाए हैं। तो चलो शुरू करें ये रेसिपी। अगर आपने अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सब्सक्राइब कीजिए, वीडियो को ज़्यादा से ज़्यादा लाइक कीजिए, शेयर कीजिए। यहाँ पे हमने लिए हैं तीन टाइप्स के चॉकलेट्स। यहाँ पे है डार्क Compound Chocolate, ये आधा कप है, White Compound Chocolate ये भी आधा कप है और Milk compound Chocolate ये भी आधा कप मैंने लिया है। आप किसी भी दो टाइप के चॉकलेट्स का भी इस्तेमाल कर सकते हो या आप तीनों भी चॉकलेट्स ले सकते हो। इन सभी के मैंने छोटे टुकड़े कर लिए हैं जिससे ये मेल्ट होने के लिए आसानी हो। यहाँ हमने कुछ ड्राई फ्रूट्स लिए हैं। मेरे पास है काजू, ये करीबन दो टेबलस्पून है, दो टेबलस्पून बादाम है। यहाँ पे एक टेबलस्पून मैंने लिया है पिस्ता और Condensed Milk है। Condensed Milk का मेजर नहीं है, जितना हमें डो बनाने के लिए चाहिए होगा उतना हम इस्तेमाल करेंगे। मैं आपको रेसिपी में आगे बताऊंगी। इन तीनों को हमने मिक्सी में डाला है और इसका हमें एक पाउडर बना लेना है। हमारी ये पाउडर तैयार है और मैंने इसे थोड़ा हल्का दरदरा रखा है और इसे अब हम इसमें निकालेंगे। अब यहाँ पे मैंने गैस पे एक बर्तन रखा है, उसमें मैंने थोड़ा पानी डाला है और उसके ऊपर और एक बर्तन रखा है और उसमें हम चॉकलेट डालेंगे और हम इसे पिघला लेंगे। इसे डबल बॉयलर मेथड कहते हैं। आप चाहो तो माइक्रोवेव में भी आप चॉकलेट को मेल्ट कर सकते हो। इसी तरह से हम तीनों चॉकलेट अलग-अलग मेल्ट कर लेंगे। आप यहाँ देख सकते हो ये मेल्ट होनी चालू हो गई है और इसे हम मिक्स कर लेंगे। चॉकलेट हमारी मेल्ट हो गई है, थोड़ी सी बाकी है पर गैस हम बंद कर देंगे और नीचे उतार के हम इसे लगातार चलाएंगे। अगर हमने इसे ऐसे ही गर्म करने रख दिया तो ये ख़राब हो जाती है ज़्यादा हीट से। यहाँ ये जो हमारा तैयार ड्राई फ्रूट का पाउडर है उसमें हम डालेंगे Condensed Milk. पहले मैं सिर्फ एक टीस्पून डालूंगी और हाथ से ही मैं पहले इसे मिक्स कर लूँगी अच्छे से। बहुत ज़्यादा हमें नहीं डालना है, हमें बस इसका एक आटे जैसी कंसिस्टेंसी बनानी है जिससे हम इसके छोटे-छोटे बॉल बना पाए। आप देख सकते हो एक टीस्पून Condensed Milk इसमें काफ़ी है और ये कंसिस्टेंसी बिल्कुल बराबर है।
आप यहाँ देख सकते हो, हमने जितना ड्राई फ्रूट पाउडर लिया था उसका ये एक बॉल बन गया है। जितना ज़्यादा आप ड्राई फ्रूट पाउडर लोगे उस हिसाब से आपको इसमें Condensed Milk डालना है और चॉकलेट की क्वांटिटी भी आप बढ़ा सकते हो अगर आपको ज़्यादा क्वांटिटी में बनाने हैं। अब इस मिक्सचर के हम छोटे छोटे बॉल्स बनाएंगे, बिल्कुल छोटे, ये साइज़ के। आपका मोल्ड मोदक का कैसा है उस हिसाब से आपको ये बॉल्स बनाने हैं। तो यहाँ पे आप देख सकते हो मैं ये मोल्ड इस्तेमाल करने वाली हूँ ये मोदक बनाने के लिए। उस हिसाब से मैंने ये साइज़ के बॉल्स बनाए हैं। हम सारे बॉल्स बना के रेडी रखेंगे। हमने ये सारे बॉल्स बना लिए हैं और यहाँ पे मैंने काजू, पिस्ता और बादाम का इस्तेमाल किया है। आप आपके मन चाहे कोई भी ड्राई फ्रूट्स का इस्तेमाल इसमें कर सकते हो। यहाँ पे हमारे ये तीनों चॉकलेट्स तैयार है मेल्ट होके, आप देख सकते हो इसकी कंसिस्टेंसी। अब हम मोदक बनाना चालू करेंगे। अब यहाँ पे ये चॉकलेट मोल्ड मैंने लिया है, ये मोदक के शेप का है। आपको बाज़ार में बड़ी आसानी से ये मिल जाता है। इसमें साइज़ आते हैं छोटे बड़े। और सबसे पहले हम इसमें डालेंगे ये मेल्टेड डार्क चॉकलेट। अब हम तीन लेयर की बना रहे हैं तो हमें एक तिहाई, वन थर्ड पार्ट इसका हमें फिल करना है। तो बिल्कुल बीचों बीच हम इसे डालेंगे। अब हमने इसमें ये डार्क चॉकलेट भर दिया है और हल्के से हम इसे एक दो बार ऐसे पटकेंगे जिससे ये अच्छे से लेवल हो जाएगा और हम इसे पाँच मिनट के लिए फ्रिज में रख देंगे। हमने पाँच मिनट के लिए इसे रखा था और ये हल्की सेट हो गई है और इसमें हम अब डालेंगे हमारा वाइट चॉकलेट। आपको बहुत केयरफुली ये करना है, साइड में लगना नहीं चाहिए चॉकलेट दूसरा, वरना हमारे ये तीन लेयर्स नहीं दिखेंगे। हमने सारे में वाइट डाल दिया है और एक बार हम इसे भी ऐसे पटकेंगे जिससे सारा लेयर में आ जाएगा। और अब इसे फ्रिज में रखने से पहले ये जो हमने ड्राई फ्रूट्स के बॉल बनाए हैं उसे हमें बीचों बीच ऐसे रख देना है। आप चाहो तो इन्हें थोड़ा सा प्रेस कर सकते हो हल्के से, बहुत ही हल्के से आपको इसे करना है।
अब हम इन्हें फ्रिज में रखेंगे दोबारा से पाँच मिनट के लिए। हमारा ये वाइट चॉकलेट भी अच्छे से सेट हो गया है और हमारा अब ये सबसे आखिरी लेयर मिल्क चॉकलेट का, उसे हम डालेंगे। हमने सब अच्छे से भर दिए हैं और अब हम इसे एक दो बार टैप करेंगे। आप देख सकते हो अच्छे से कवर हो गए हैं और अब हम इन्हें फ्रिज में रखेंगे और इस टाइम हमें इन्हें ज़्यादा टाइम के लिए रखना है, कम से कम दस मिनट, जिससे तीनों लेयर्स हमारे अच्छे से सेट हो जाए। अच्छे से ये मोदक सेट हो गए हैं ये चॉकलेट्स और हम अब इन्हें निकालेंगे। आप यहाँ देख सकते हो हमने अनमोल्ड कर लिए हैं और ये कितने प्यारे लग रहे हैं, शाइन भी बिल्कुल अच्छी आई है और बाद में मैं आपको कट करके बताती हूँ, पर अभी हम सारे मोदक पहले बना लेंगे। हमारे ये Chocolate Modak तैयार है और बहुत ही आसान सी रेसिपी है। एक चॉकलेट मैं आपको कट करके भी बताती हूँ। आप इसकी स्टफिंग देख सकते हो। तो ये रेसिपी अगर आपको पसंद आए तो प्लीज़ वीडियो को लाइक कीजिए, ज़्यादा से ज़्यादा शेयर कीजिए, मेरे चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। इस रेसिपी को आप घर पे ज़रूर ट्राई कीजिए और मुझे कमेंट सेक्शन में लिख भेजिए कैसी बनी ये रेसिपी। और इस गणेश चतुर्थी को आप ये चॉकलेट्स बना के सेलिब्रेट कीजिए।